अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका दोस्त Zeshan Umar। आज की जो हमारी वीडियो है ये sindhpublicservicecommission का headmaster का पेपर है और <clears throat> नियर अबाउट इसके अंदर थर्टी क्वेश्चन हैं। मैं कोशिश करूँगा कि इनको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूँ और आपका हर क्वेश्चन के रिलेटेड जो है वो कंसेप्ट क्लियर हो और डिस्ट्रैक्टर को भी एक्सप्लेन करूँ। क्वेश्चन नंबर वन है, to acquire knowledge or skills is called. Knowledge को हासिल करना, स्किल को हासिल करना क्या कहते हैं? तो इसको लर्निंग कहते हैं। यानी जब हम सीख रहे होते हैं लर्निंग करना, तो लर्निंग किसे कहते हैं कि नॉलेज को हासिल। टीचिंग में नहीं होता है पढ़ाना, स्ट्रेटजी कैसे लर्न, मेथड किस तरीके से पढ़ना है, तो ये और चीज़ें हैं। लर्निंग जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। सेकंड है, on which board students work is displayed. कौन सा बोर्ड है जिसके ऊपर स्टूडेंट का जो वर्क है वो डिस्प्लेड किया जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो तो है बुलेटिन बोर्ड। बुलेटिन बोर्ड को ना नोटिस बोर्ड भी कहते हैं। यानी आप स्कूलों में देखते होंगे कि जहाँ रिज़ल्ट आए, कोई अनाउंसमेंट हो, कोई भी जो है ना नई इन्फॉर्मेशन देनी हो तो उसके ऊपर जो है लगाई जाती हैं। तो बुलेटिन बोर्ड जो है इसको नोटिस बोर्ड भी कहते हैं। इसके ऊपर जो है स्टूडेंट का वर्क जो है वो डिस्प्ले किया जाता है। इसके अलावा ब्लैक बोर्ड, आपको पता है जो ब्लैक बोर्ड होता है, वुडन बोर्ड, ये भी लकड़ी का बोर्ड होता है। और मैग्नेटिक बोर्ड, मैग्नेटिक बोर्ड ऐसा होता है कि जिसे कहते हैं ना हम मैग्नेटिक यानी मक़नातीसी, कि आपने कोई नंबर हैं वो वहाँ पे पेस्ट कर देने हैं, कोई चीज़ वहाँ पे जो है ना वो पेज हैंग कर देने हैं, मतलब कोई ऐसी चीज़ जो उसके साथ चिपक जाती हो, जो उसके साथ जो है ना वो लग जाती है, तो वो मैग्नेटिक बोर्ड है। तो वो हमारे पर्पज़ का नहीं है, हम बुलेटिन बोर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, all are characteristics of learner except one. ये सारी जो है ना वो कह रहा है कि खसूसियात हैं कि एक जो लर्नर है, जो सीखने वाला है, उसकी खसूसियात है सिवाय एक के। तो एक्टिवनेस, जो सीखने वाला है उसे एक्टिव होना चाहिए, जी बिल्कुल होना चाहिए, करेक्ट बात है। अटेंटिव होना चाहिए, उसे होना चाहिए। रेडी होना चाहिए, यानी वो सीखने के लिए जो है ना वो अपने आप को तैयार उसने किया हो, बिल्कुल किया हो। पैसिवनेस यानी ढीला ढाला, साइड पे होके बैठना, प्रोसेस से हट के होना, पैसिव होना, कोई इंटरेस्ट ना लेना, कोई दिलचस्पी ना लेना, बोरिंग होना, क्या ये खसूसियत है लर्नर की? नहीं। तो इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा होगा? पैसिवनेस यहाँ पे इसका ठीक आंसर होगा। नेक्स्ट है, the meth this method is mostly used in technical and training institution. अब जो ट्रेनिंग और टेक्निकल इंस्टीट्यूशन है वहाँ पे मैं आपको पहले इसका जो आंसर बताने लगा हूँ ना, आप सोचेंगे आपके जहन में नहीं होगा, तो फिर मैं इसकी वजाहत भी करूँगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो लेक्चर मेथड, यानी जो जो टेक्निकल और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन है वहाँ पे लेक्चर मेथड इस्तेमाल किया जाता है। अब लेक्चर मेथड क्या है? लेक्चर मेथड ऐसा है कि जिसके अंदर टीचर अपने टाइम को देखते हुए जो है ना वो लेक्चर स्पीच डिलीवर करता है, लेक्चर देता है, वो लेक्चर मेथड हो गया। अब आपके जहन में आ रहा होगा यार टेक्निकल है तो डिमॉन्स्ट्रेशन हो जाए, तो एक तो डिमॉन्स्ट्रेशन जो है ना वो हम साइंस के लिए लेते हैं। किसके लिए लेते हैं? साइंस। यहाँ साइंस नहीं लिखा, टेक्निकल और साइंस ये डिफरेंट है, और साथ में यहाँ ट्रेनिंग भी आ गया है, तो ट्रेनिंग साइंस तो नहीं है, तो डिमॉन्स्ट्रेशन तो ये निकल गया। सिमुलेशन, सिमुलेशन ये होता है कि जिसके अंदर हम एक डमी बना के उसके ऊपर काम कर रहे होते हैं। मैं डमी से मुराद आपको क्या बताऊं कि आप ना आ, किसी बोर्ड के ऊपर आपने काम करना है बिजली का और इस तरह ना, तो आपने क्या स्ट्रक्चर बनाना है वायरिंग का, और आप वो एक छोटा सा बोर्ड के ऊपर वो काम कर रहे हों, छोटा सा बोर्ड जो उसकी डमी हो और उसके ऊपर कनेक्शन करके हम देख रहे हों। मतलब सिमुलेशन होता है किसी भी चीज़ की सिमिलर कुछ, जैसे मॉडल बना, बड़ी सी चीज़ का छोटा सा मॉडल बना के उसके ऊपर काम करना। जैसे मेंढक का ऑपरेशन करते हैं और कहते हैं कि ये मेंढक का ऑपरेशन सिमिलर इसकी बॉडी स्ट्रक्चर जो है वो ह्यूमन की बॉडी से है, तो इसके पहले ऑपरेट करवाते हैं, ऑपरेशन करवाते हैं मेडिकल स्टूडेंट से, ताकि उसको फिर आइडिया हो जाए ह्यूमन बीइंग का। तो ये और इंक्वायरी तो होता है इन्वेस्टिगेशन करना किसी चीज़ की, तो वो और चीज़ है। तो लेक्चर जो है ना, ट्रेनिंग की बात आ गई है तो ट्रेनिंग के लिए प्योर लेक्चर मेथड होगा, ठीक है। नेक्स्ट द अदर नेम, वो मैंने पहले आपको बताया कि नोटिस बोर्ड भी कहते हैं जिसके ऊपर जो है ना बुलेटिन बोर्ड को। Next the most accurate representation of the earth is called. अब अर्थ क्या है? हमारी ज़मीन है, तो इसकी जो सबसे अच्छी रिप्रेजेंटेशन है वो कौन सी चीज़ कर रही है? यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो ग्लोब है। ग्लोब क्या चीज़ है? आपने वो देखा होगा गोल सा ग्लोब बना होता है, और वो क्योंकि हमारी जो जो ज़मीन है वो गोल है, बीजी शक्ल की है, तो वो जो ग्लोब बना होता है उसके ऊपर पूरी ज़मीन ऐसे चार्ट पूरी ज़मीन बनी होती है, समंदर, पूरी दुनिया के तमाम ममालिक, समंदर, सब कुछ जो है ना वो बना होता है। तो जो अर्थ, ये ज़मीन है, इसकी जो कंप्लीट एक बेस्ट और एक्यूरेट रिप्रेजेंटेशन है वो ग्लोब होगी। अब आप कहेंगे कि बाकी चीज़ें मॉडल, मॉडल तो होता है कि किसी चीज़ का नमूना जो है ना वो होना, डायग्राम तस्वीर हो गई, स्पाइस मैन, स्पाइस मैन कहते हैं जो स्पीशीज़ वगैरह के मॉडल होते हैं ना, आ, किसी में मतलब जानदार चीज़ का छोटा मॉडल, तो उसको हम स्पीशीज़ स्पाइस मैन कहेंगे, ठीक है। तो ग्लोब इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है basic objective of education. Education का असल मकसद क्या है? तो एजुकेशन का असल मकसद चेंज इन बिहेवियर है, यानी एक डिज़ायर्ड चेंज इन बिहेवियर, किसी इंसान के बिहेवियर के अंदर डिज़ायर्ड चेंजिंग करना। यानी एक कंट्री है अपना करिकुलम बनाता है तो करिकुलम इस अकॉर्डिंग बनाता है कि ये करिकुलम पढ़ने के बाद हमारे मुल्क के लोग, उनके अंदर कुछ ना कुछ तब्दीली होनी चाहिए। किस तरह की तब्दीली होनी चाहिए, उसी तरह का करिकुलम बनाया जाए तो चेंज इन बिहेवियर होगा। अच्छा, curriculum implementation is a part of, तो करिकुलम को इम्प्लीमेंट करना किस चीज़ का पार्ट है? स्कोप, स्कोप किसे का? स्कोप तो अहमियत हो गई, नेचर उसकी क्या है, करिकुलम है क्या, फोर्स ऑफ करिकुलम तो है ही कोई चीज़, प्रोसेस ऑफ करिकुलम इसका करेक्ट आंसर होगा। प्रोसेस ऑफ करिकुलम क्या है, यानी करिकुलम को डिज़ाइन करना, करिकुलम को डेवलप करना, करिकुलम को इम्प्लीमेंट करना, करिकुलम को एवेल्युएट करना, ये सारी चीज़ें प्रोसेस ऑफ करिकुलम होते हैं, ठीक है। यानी प्रोसेस ऑफ करिकुलम के अंदर कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? डिज़ाइन करना, डेवलपमेंट करना, इम्प्लीमेंटेशन करना, असेस करना, इवेल्युएट करना, ये सारी चीज़ें प्रोसेस ऑफ करिकुलम में आएगा। तो ये डी आंसर इसका ठीक होगा। Next, study of learner and learning theories are concern with psychology है, यानी जो इंसान की बात करती है ना, लर्नर की बात करती है, उसकी इंटरेस्ट को देखना, उसकी तबीयत को देखना, उसके लिए चीज़ें आसान करना, उसको चेक करना, उसको जो है ना वो उसको माइंड को चेक करना, मतलब उसके इंसान की जो इंसान के बिहेवियर को तब्दील करने के लिए जो सारे एफर्ट्स होती हैं, कौन ये सारा काम जो साइकोलॉजी के अंदर होता है। फिलासफी आइडियाज़ को डील करती है, सोशियोलॉजी जो है वो सोसाइटी हो गई, आइडियोलॉजी नज़रिया हो गया, तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। Next, a brief description of the main points of course. अब पहले सबसे पहले क्या होता है हमारे पास करिकुलम। करिकुलम क्या होता है कि जो एक मुल्क की लेवल पे एक बन रहा होता है और करिकुलम के अंदर इनसाइड यानी बुक्स भी हमारी शामिल होती हैं और आउटसाइड द एक्टिविटीज़ भी होती हैं। यानी करिकुलम एक मुकम्मल एजेंडा होता है कि, कि कौन सी क्लास के बच्चे जो है ना वो क्या कुछ आना चाहिए, तो उसके अंदर जो हमारे पास रिटन मटेरियल होता है और सब कुछ शामिल होता है, तो वो करिकुलम होता है। करिकुलम किसी ने देखा नहीं होता, हमारे पास curriculum in the form of books होता है, लेकिन उसके पीछे और भी बहुत से जो है ना वो लॉजिक्स रीजंस होती हैं। और उसके अलावा फिर सेकंड है कोर्स है। अब कोर्स जो है ना वो जो हमारी बुक होती है वो हमारा कोर्स हो गया, यानी हमारी बुक्स जो हैं चार पांच बुक्स जो एक हमें जो है ना वो प्रोग्राम के अंदर ऑफ़र की गई तो वो कोर्स हो गया। तो अब उसके पॉइंट्स की बात होगी तो सिलेबस होगा, तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा, इसका बी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है which is not directly related to school. कौन सी चीज़ है जो स्कूल के रिलेटेड नहीं है? तो एम्स जो है स्कूल के रिलेटेड नहीं है। एम्स जो होते हैं ना वो हवाई बातें होती हैं, हवाई बातें समझ यानी एम्स एक बड़े लेवल बड़े लेवल की चीज़ है जो मुल्की लेवल पे बन रही होती है। यानी हमारी गवर्नमेंट का एम है जी के तमाम जो बच्चे हैं ना वो मैट्रिक के बच्चे ये टेक्निकली अवेयर हों, इन्हें कंप्यूटर के पार्ट्स, कंप्यूटर चलाना चीज़ें आती हों, यानी इनको कंप्यूटर लिटरेसी की बात कर रहे होंगे, तो ये कौन कर रहा होगा, ये एम, ये एम होगा हुकूमत का। अब उसके फिर गोल बनाएंगे कि जी इसको ये ये आता हो, ऑब्जेक्टिव फिर छोटे छोटे उसके यानी मज़ीद डिवाइड करेंगे। तो जो स्कूल स्कूल के काम एम नहीं है, गोल तो हो सकता है कि स्कूल के जो बच्चे हैं ना जब यहाँ से पास आउट होकर जाएंगे ये आता हो, ऑब्जेक्टिव हर रोज़ के लिए होंगे, बहुत छोटे लेवल पे होंगे। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो एम होगा। नेक्स्ट है overall direction and guidance to education comes under. जो ओवरऑल डायरेक्शन है और गाइडेंस है ये एजुकेशन को कौन देता है? तो ओवरऑल डायरेक्शन जो सोसाइटी दे रही होती है। देखिए हर सोसाइटी के नॉर्म्स, वैल्यूज़, रूल्स, बिलीफ्स होते हैं और उनसे हट के कुछ भी नहीं किया जा सकता। यानी आप एक ऐसी सोसाइटी के अंदर रह रहे हैं जो एक Islamic society, rigid Islamic society हो, और वहाँ पे आप आके कोई अदर करिकुलम, कोई नई नई चीज़ें और वो जो हमारे सोसाइटी के नॉर्म्स के अगेंस्ट हो। सोसाइटी जो है ना वो मिसाल के तौर पे मैं इसको एक बुरी सी एग्जांपल दे देता हूँ आपको कि आप जो है ना वो जेंडर स्टडी के अंदर जैसे जो है ना वो आप कहते हैं जी कि फ़ीमेल और फीमेल जो है ना वो आपस में यानी जो हम क्या कहें कि सेम जो है ना वो जेंडर वो आपस में मैरिज कर सकते, शादी हो सकती है। अब आप इस तरह का उसको लिटरेचर पढ़ा रहे हैं और हमारी सोसाइटी क्या इसकी इजाज़त देगी? नहीं देगी। तो जो गाइडेंस है, जो डायरेक्शन है, सोसाइटी देती है। ये भी कहा, जो करिकुलम बनता है ना, ये सोसाइटी को मद्देनज़र रख के बनता है। करिकुलम आप जाके ना वो यूरोप का करिकुलम उठा के यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दें, नहीं कामयाब होगा। हमें अपनी ग्राउंड वैल्यूज़ को, रियलिटी को देख के करिकुलम बनाना होता है। तो ये बाकी टेक्स्ट बुक बोर्ड, ये तो स्कूल, ये इनके काम तो इम्प्लीमेंट करना, उन्होंने किताबें बनाई, टेक्स्ट बुक बोर्ड ने प्रिंट की, स्कूल वालों ने इंप्लीमेंट कर दी, इवैल्यूएट करना तो असेस करना होता है। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिस है, उसके नेक्स्ट चलते हैं। साइकोमोटर डोमेन, ये प्रैक्टिकल होती है, नहीं जिसके अंदर हमारे जो है ना मसल्स यूज़ हो रहे होते हैं, हमारी बॉडी यूज़ हो, काइनेस्थेटिक मूवमेंट जिसे कहते हैं, तो प्रैक्टिकल होगा। ये फीलिंग्स तो हमारे दिल के अंदर हम अंदर से फील कर रहे हैं, intellectual mind set, reading abilities, capability किसी के पढ़ने की, तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, instructional strategies are included both the teaching activities and, तो ये लर्निंग एक्सपीरियंसेस होगा। यानी इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज यानी जो सीखने की इस तरीक़ेकार हैं उसमें कौन, एक तो टीचिंग एक्टिविटीज़ और टीचिंग एक्सपीरियंस, ये दो चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। गाइडेंस, प्रेजेंटेशन ये नहीं होगा। नॉलेज इज़ कंपार्टमेंटलाइज्ड, नॉलेज को छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम किया जाता है। किसका? सब्जेक्ट सेंटर करिकुलम का होता है कि यानी उसके अंदर मुख्तलिफ टॉपिक्स बने होते हैं, सब टॉपिक्स बने होते हैं, चैप्टर बने होते हैं, तो यानी कंपार्टमेंटलाइज्ड मुख्तलिफ हिस्सों को मिला के एक जो है ना बड़ा सा नॉलेज, एक बुक बनाई जाती है, तो सब्जेक्ट करिकुलम होता है, ठीक है। और इसके अलावा कोर करिकुलम तो वो बेसिक हमारा करिकुलम होता है जो चीज़ें लर्न करना ज़रूरी होती हैं। इंटीग्रेटेड करिकुलम जिसके अंदर एक ही कंसेप्ट को यानी मुख्तलिफ कंसेप्ट को एक बुक के अंदर शामिल करना, या एक कंसेप्ट को मुख्तलिफ बुक, वो इंटीग्रेटेड करिकुलम होता है। चाइल्ड सेंटर जो बच्चों के मुताबिक हो, तो सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, in Pakistan the curriculum is developed at, Pakistan में करिकुलम जो है वो फेड अठारहवीं तरमीम के बाद प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम होता है। डायरेक्शन जो है ना वो करिकुलम की फेडरल दे रहा होता है, लेकिन जो इसको कर रहा होता है ना, जो डेवलप कर रहा होता है, जो सारा कुछ काम कर रहा होता है, चूँकि एजुकेशन सिस्टम अपना है, तो वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का होता है। तो डायरेक्शन कौन दे रहा होता है? फेडरल, और डेवलप हम प्रोविंशियल लेवल कहेंगे। नेक्स्ट है curriculum evaluation is a systematic process of, evaluation का मतलब क्या होता है? जजमेंट करना, चेक करना, असेस करना। तो अब करिकुलम एवेल्यूएशन किस में आएगा? कंटेंट जजमेंट का, वो भाई वो करिकुलम जो है ना उसकी जजमेंट करेंगे कि ये करिकुलम ठीक भी है कि नहीं है, तो ये curriculum judgement, selection, organisation learning, ये और चीज़ें हो जाएंगी। नेक्स्ट है modern concept of learning have turned teacher centre approach to, जो मॉडर्न है ना।
लर्निंग का, तो वो कौन सा है? तो वो लर्नर सेंटर हो गया। यानी पुराने टाइम में होता था कि सब्जेक्ट सेंटर होता था, उस्ताद आया उसने क्लास के अंदर किताबें किताब ली और देख के पढ़ा दिया, या सोसाइटी सेंटर, या अब लर्नर सेंटर जैसा बच्चा चाहता है वो पढ़ाया जाए, बच्चे के ऊपर कोई ज़बरदस्ती न की जाए, ठीक है, तो लर्नर सेंटर होगा। नेक्स्ट है which is not an element of curriculum. तो करिकुलम के एलिमेंट चार होते हैं, कौन कौन से होते हैं? एक तो होता है हमारे पास ऑब्जेक्टिव होता है, ऑब्जेक्टिव के बाद हमारे पास कंटेंट होता है, फिर टीचिंग मेथड होता है, फिर हमारे पास एवेल्यूएशन होता है। तो यहाँ पे चौथा मिस है, कंटेंट वाला मिस है, और ये सिलेबस जो है ना वो शामिल कर दिया गया है, तो सिलेबस इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट है जी हमारे पास example of operating system. Operating system के एग्जांपल क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम होता है कि कोई भी कंप्यूटर है ना, तो उसके एक हमारे पास हो जाएगा, कंप्यूटर के अंदर विंडो होती है, यानी कंप्यूटर चलाने के लिए विंडो की ज़रूरत होती है, और फिर विंडो कर ली तो उसके बाद हम मुख्तलिफ प्रोग्राम करते हैं कि जी मैंने M S Word, Excel, PowerPoint use करना है, मैंने इन पेज यूज़ करना है, टाइपिंग मैंने करनी है, मैंने जो है ना वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग वो सॉफ्टवेयर कर रहे होते हैं। तो जो चीज़ कंप्यूटर के चलाने के लिए, उसके ऑपरेट करने के लिए ज़रूरी होती है, वो क्या है? वो विंडो है। यानी विंडो अगर हो कंप्यूटर की और बाकी ये पावर पॉइंट, एक्सेल, वर्ड ना हो तो क्या कंप्यूटर नहीं चलेगा? कंप्यूटर तो चलेगा, वो तो एक ख़ास काम लेने के लिए है ना ये जो बाकी सॉफ्टवेयर है। तो विंडो जो है ऑपरेटिंग सिस्टम होगा। अच्छा, page boards are used for, पहले इसका करेक्ट आंसर बता दो, इसको डिस्प्ले कहते हैं। पेज बोर्ड का मतलब ये होता है कि एक ऐसा बोर्ड जिसके ऊपर चीज़ों को हैंग किया जाता है, चीज़ों को डिस्प्ले किया जाता है। जैसे मैं ना क्लासरूम के अंदर एक बोर्ड जहाँ पे मैं अपने बोर्ड मार कर रख देता हूँ, मैं वहाँ पे अपनी कोई डायग्राम वगैरह लगा देता हूँ, मैं कोई वहाँ पे टूल वगैरह लगा देता हूँ, मैंने या कोई वर्कशॉप करने के लिए मुख्तलिफ गैजेट मैं वहाँ लगा देता हूँ। तो यानी पेज बोर्ड एक ऐसा है कि जिसको डिस्प्ले बोर्ड कहेंगे, सामने होता है, उसके ऊपर चीज़ें हम हैंग कर देते हैं, लटका देते हैं, तो पेज बोर्ड होगा। पेस्टिंग से मुराद होगा ना पेज चिस्पा करना, प्रमोट करना और चीज़ें एडवर्टाइजिंग और डिस्प्ले कहते हैं, ठीक है। Maps and globes come under the category of, ये मैप्स एंड ग्लोब्स किस में आते हैं? तो ये ग्राफिक एड्स में आती हैं, ठीक है। किस में आते हैं? ग्राफिक। यानी मैप्स क्या है, हमारा जो मैप होता है, जो ज़मीन का ख़ास हिस्सा देखने के लिए हम मैप का इस्तेमाल करते हैं। ग्लोब पूरी ज़मीन की रिप्रेजेंटेशन होती है। तो ये चूँकि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखने से इसका ताल्लुक है, तो ये ग्राफिकल एड्स होंगे। एवी एड्स होते हैं, ये हमारा जब पढ़ाते हुए हम मुख्तलिफ़ चीज़ों को सहारा लेते हैं, जैसे टीवी वगैरह का इस तरह का वो हो गया, एक्टिविटी एड्स और चीज़ें हो जाएंगी। नेक्स्ट है instructional technology is use for for promoting in promoting. तो इंस्ट्रक्शनल टेक्नोलॉजी ये टीचिंग के लिए बहुत ज़बरदस्त है। यानी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जब हम टीच कर रहे हैं तो हम ना एक फ्लैनल बोर्ड यूज़, हम वो जो टेक्निकल बोर्ड यूज़ करते हैं, एलसीडी इस तरह की चीज़ें यूज़ करते हैं, तो वो हमारे टीचिंग के लिए यानी ये वाली जो टेक्नोलॉजी है वो टीचिंग के अंदर उसका इस्तेमाल होगा। All ads are visual ad except one.
जो लैंग्वेज लेबार्ट्री है वो तो विजुअल नहीं होगी ना, मतलब वो तो बोलने से ताल्लुक है, लैंग्वेज से ताल्लुक है, तो वो विजुअल नहीं होगा। चार्ट्स, फ्लैनल बोर्ड, ये सारी बाकी क्या है विजुअल एड्स से उनसे ताल्लुक है। तो जी आखिरी पेज हमारा, चंद सवाल रह गए हैं, बोर तो नहीं हो रहे मेरे ख्याल है, दो पेपर हमारे पास आ गए, तो मैंने कहा अच्छी तरह एक्सप्लेन कर दूँ इनको। अच्छा next, indirect and symbolic representation of ideas are called. Indirect यानी एक होती है डायरेक्ट, डायरेक्ट जो चीज़ असल चीज़ होना वो डायरेक्ट हो गया। ए इनडायरेक्ट सिंबॉलिक, सिंबॉलिक मुराद है किसी चीज़ की डमी, किसी चीज़ का सिंबल, असल चीज़ नहीं उसका सिंबल। तो ये जो कौन सी चीज़ होगी जो अपना इनडायरेक्ट है, ये मॉडल होंगे, मॉडल्स यानी आप किसी चीज़ का मॉडल लेते हैं, बेसिकली वो मॉडल रिप्रेजेंट कर रहा है उस अपनी होल बड़ी चीज़ को, वो बेसिकली सिंबल है उस बड़ी चीज़ का, तो वो हमारे पास क्या होगा, ये मॉडल्स होंगे। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है symbolic representation of the surface of earth or any particular section it is called. देखिए या इसका करेक्ट आंसर बताता हूँ, ये होता है मैप। अब अगर पूरी ज़मीन की बात हो रही होती तो पूरी ज़मीन के लिए हम लोग कहते हैं ग्लोब। अब पर्टिकुलर ज़मीन के एक ख़ास पोर्शन को, एक पर्टिकुलर एरिया को, पर्टिकुलर सेक्शन को अगर हम रिप्रेजेंटेशन, उसकी प्रेजेंटेशन, तो वो हमारे किस में आएगा, मैप्स में आएगा। Next, all are visual aid, कौन सब ये विजुअल एड है, कौन सा नहीं है। फ्लैनल बोर्ड विजुअल सामने होता है, चार्ट्स विजुअल है, मॉडल विजुअल है, रेडियो ये सुनने से ताल्लुक है, वही ऐसी चीज़ तो नहीं है कि रेडियो को देख पता चल जाए ये ज़मीन का फलां हिस्सा है, ये फलां चीज़ बता रही है, तो रेडियो तो रेडियो है, ठीक है, ये वाला नहीं होगा। Next, all are input devices except one, कौन सी? अब देखो प्रिंटर क्या है, ये आउटपुट डिवाइस है। प्रिंटर क्या है और आउटपुट डिवाइस से बात क्या है कि ये हमें प्रिंट दे रहा होता है, हमें हार्ड में हमें चीज़ वापस दे रहा होता है, तो जो ये आउटपुट डिवाइस है। कीबोर्ड इनपुट है, हमसे बटन की उसको डायरेक्शन दे रहे होते हैं, माउस हम इनपुट दे रहे होते हैं, डिजिटल कैमरा वो हमारी तस्वीर ले रहा होता है, दे तो नहीं रहा होता। तो यहाँ पे जो प्रिंटर है ये आउटपुट डिवाइस है, तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर यही होगा क्योंकि एक्सेप्ट पूछा है। नेक्स्ट है द वर्ड टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी का वर्ड जो है ना वो टेक्नेलिया और जोलॉजी मतलब इस तरह है, ये ग्रीक वर्ड है। ये कि, किसका वर्ड है, ग्रीक, जिसके अंदर लॉजी आ जाए ना, लॉजी, लॉजी तो वो ग्रीक वर्ड ही होता है। जैसे पी और जी आ जाए ना ज़्यादा मोस्टली वो वर्ड ग्रीक वर्ड ही निकलते हैं, तो ये ग्रीक वर्ड है। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के लिए होता है, टेलीविजन एवी एड्स के लिए होता है, यानी ऑडियो विजुअल एड्स जो लर्निंग में आसानी पैदा करने के लिए होते हैं। नेक्स्ट है graphic aids are effectively used at elementary level. Elementary level पे कौन से ग्राफिक है, तो फ्लैश कार्ड एलिमेंट। अच्छा कैसे, अब आपको बताना पड़ेगा, मुझे बताना पड़ेगा। देखिए जो फ्लैश कार्ड होते हैं कि बच्चों को वोकेबलरी याद करवानी हो तो एक वर्ड एक के दूसरे, तो फिर ऊपर नीचे करके फिर उसको ज़बानी इस तरह करके कुछ चीज़ याद करने के लिए तो फ्लैश कार्ड। आज आपने देखा होगा ट्रेनिंग के अंदर भी हमें फ्लैश कार्ड देते हैं बी सी के, इस मुख्तलिफ चीज़ों के पिक्चर्स, मुख्तलिफ वोकेबलरी के, तो ये फ्लैश कार्ड्स होते हैं। स्लाइड्स तो एक बड़े लेवल पे होती हैं कि वो जो पावर पॉइंट स्लाइड्स होती हैं तो वो बच्चों के लेवल पे तो नहीं होगी, एलिमेंट्री लेवल पे। कार्टून इंटरटेनमेंट के लिए होती हैं, एक्टिविटी एड्स, ये पता नहीं क्या उसने, तो ये फ्लैश कार्ड असल में बेसिकली होगा।
Experimentation is a type of, experimentation जो है किस चीज़ की टाइप है, ये डिमॉन्स्ट्रेशन की टाइप, यानी एक्सपेरिमेंट करना, करके दिखाना, तो वो डिमॉन्स्ट्रेशन के अंदर आ जाएगा। डिस्प्ले एट तो वहाँ जो लटकी हुई चीज़ हो, एक्टिविटी एट रोल प्लेइंग नहीं होगा, तो डी ई इसका यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। और यही थे आपके आज के क्वेश्चन। कोई मसला हो तो कोई सी क्वेश्चन की अभी समझ ना आई हो, मैंने कोशिश तो किया मैं एक्सप्लेन करूँ, ना समझ आई हो तो बंदा नाचीज़ हाजिर है, आप पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, और इसके अलावा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं, अगर अच्छी लगती हैं, तो फिर हक बनता है कि आप जो है वो चैनल को जो है सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और हौसला अफजाई के लिए कुछ मेंशन भी कर दें। जज़ाकल्लाह, अपना ख्याल रखिएगा।